नमस्कार दोस्तों, PCS Mantra के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मैं Shivam Singh आज आपको ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, अभी आपने कुछ दिनों पहले ही अखबार में देखा होगा कि ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर के बारे में न्यूज आई है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग बहुत जल्दी ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर के जो पोस्ट है उसके विज्ञापन निकालने जा रहा है। हालांकि विज्ञापनों की संख्या अभी कम है, अखबार में आया था कि साठ के आसपास हैं पद, साठ के आसपास, लेकिन उम्मीद है कि सौ तक इसकी संख्या पहुंच जाएगी। सबसे बड़ी बात होती है जब भी कोई फॉर्म आता है कि किस इस एग्ज़ाम का नेचर क्या है, इसका Syllabus क्या है, इसको तैयार कैसे किया जाए, Trend Analysis क्या है, प्रीलिम्स किस तरह का है, मेंस किस तरीके का है, इस तरीके के सवाल आप लोगों के मन में आते हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि ये ब्लॉक एजुकेशन एग्ज़ाम हर साल नहीं आता था। दो हज़ार दस में आया था इससे पहले, उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में आया है और इस वर्ष है कि दो हज़ार तेईस में ये विज्ञापन फिर से आएगा। तो इस पूरे वीडियो के माध्यम से आपको एक छोटा सा प्रयास किया जा रहा समझाने की BEO क्या होता है, उसका कार्य क्षेत्र क्या है, उसको क्या-क्या सैलरी पर्क्स फैसिलिटीज़ मिलती हैं, Trend Analysis क्या है, Syllabus क्या है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले इसका नाम ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर है। ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर नाम में ही लिखा है ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, तो ये ब्लॉक लेवल का एक अधिकारी है। डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्लॉक होते हैं ये वहाँ पे रहते हैं, कुछ हेड ऑफिस पे भी रहते हैं, जिला मुख्यालय पे भी रहते हैं। नेम एग्जाम का क्या होगा, black block education officer exam. Conducting body है कि कौन सा संस्था इस एग्जाम को करा रही है, तो Uttar Pradesh public service commission UPPSC Allahabad स्थित, वो इस एग्जाम को कंडक्ट करा रही है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है कि ये एग्जाम में प्री है, प्री के बाद सीधे इंटरव्यू है, मेंस है कि इंटरव्यू है। तो साथियों इसमें सिर्फ प्रीलिम्स है और उसके बाद मेंस है, इसमें इंटरव्यू नहीं है। यानी कि ये एग्जाम टू टीयर है, टू टीयर एग्जाम है ये, इसमें इंटरव्यू नहीं है। एलिजिबिलिटी क्या है, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, इस तरफ आप लोग ज़रूर ध्यान दें। ग्रेजुएशन, सामान्य स्नातक, आप किसी भी हो, आप कॉमर्स से हो, साइंस से हो, आर्ट साइंस हो, आर्ट साइंस आर्ट साइड हो, बीटेक हो, बस एक सामान्य स्नातक होना चाहिए। लेकिन प्लस बीएड, आपको बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड किया हुआ होना चाहिए। एक वर्ष दो वर्ष वो मैटर नहीं करता है।
बीएड होना चाहिए। ये जो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी, जो 2019 में योग्यताएं थीं और जो जो सिलेक्शन का पैमाना था 2019 वाले एग्ज़ाम में, उसी के आधार पर बताया। हो सकता है आयोग ये पैमाना में कुछ चेंज कर दे, बीटीसी को जोड़ ले, हालांकि अभी ये सब कयास हैं, लेकिन फिलहाल अभी योग्यता जो इसमें 2019 में आई थी वो इस पद की योग्यता थी कि ग्रेजुएशन प्लस बीएड। अच्छा, एज देखिए, सामान्यतः वही एज है जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सभी एग्जाम्स में होती है, 21 से 40 साल, और ये कैटेगरीज में रिलैक्सेशन है। इसमें एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश स्टेट एम्प्लॉयज़ हैं, इवन प्राइमरी के जो अध्यापक हैं उनके लिए भी 5 साल का रिलैक्सेशन है। अब अगर आप कोई भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं किसी पद के लिए, तो आपको उस पद के बारे में एक आइडिया होना चाहिए कि आपका किस तरीके का आप नेचर है पद का, क्या उसकी सैलरीज है, उसके कार्यक्षेत्र क्या है। तो एक इस तरफ थोड़ा देखिए, देखिए ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, इसके नाम है ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर ABSA, और SDI इसका पूर्व नाम था, पहले बोलते थे ABSA हो गया असिस्टेंट BSA। और ग्रेड पे देखिए, ये सबसे इंटरेस्टेड चीज़ होती है, आप लोग सबसे पहले इस पे ध्यान देते हो कि किसी भी नौकरी में क्या सैलरी मिलेगी मुझे। तो इसका ग्रेड पे 4800 होता है। हालांकि एक खबर ये भी है कि ये लोग 5400 के लिए बहुत तेज़ी से फाइट कर रहे हैं, कोर्ट में भी शासन में भी, तो हो सकता है कि आने वाले समय में 5400 भी हो जाए। खैर फिलहाल 4800 ग्रेड पे है BEO का। स्टेटस स्थिति क्या है, राजपत्रित अधिकारी, गस्टेड ऑफिसर होता है। आपने सुना होगा राजपत्रित, गस्टेड, अक्सर कर आप फॉर्म भरते होंगे पहले जब, तो उसमें लिखा रहता था कि गस्टेड ऑफिसर से साइन होना चाहिए, तो वो ये गस्टेड अधिकारी है। व्हीकल फैसिलिटी, ये सरकारी नौकरियों में जो तैयारी कर रहे हैं उनका ये बड़ा चार्म होता है व्हीकल, कि गाड़ी मिलेगी कि नहीं सर, तो जी हाँ, इसमें गाड़ी है, BEO को गाड़ी मिलती है, हर BEO को गाड़ी मिलती है। अच्छा, फिर ये देखिए कार्य क्षेत्र, इसमें आपको इतनी सुविधाएं हैं तो आपके कुछ कार्य भी हैं, देख लीजिए इसमें कार्य क्या है। परिषदीय विद्यालयों के लिए बनाई गई समस्त योजनाओं का विद्यालय स्तर पर क्रियान्वयन करना। दूसरा है विकास खंड के परिषदीय विद्यालयों में कार्यरत समस्त शिक्षकों को अवकाश प्रदान करने संबंधी समस्त क्रियाएं, यानी कि जो ये ह्यूमन रिसोर्स है यहाँ पर प्राइमरी में, इसका अवकाश देना, वेतन, पेंशन, जो भी उनसे रिलेटेड मसले होते हैं वो करने हैं।
फिर BEO के और कार्य क्षेत्र हैं कि प्राइवेट विद्यालयों को मान्यता प्रदान करना, जो प्राइवेट स्कूल जो चल रहे होते हैं उनको मान्यता प्रदान करना, रिन्यूअल करना उनका, ये सारी कार्रवाई BEO करते हैं अपने क्षेत्र में। एमडीएम, एमडीएम में आपने सुना होगा मिड डे मील का संचालन, निरीक्षण, शिक्षकों पे कोई डिसिप्लिनरी एक्शन होता है तो BEO के माध्यम से होता है वो। शासन प्रशासन द्वारा दिए गए अन्य कार्य जैसे डीएम होते हैं, सीडीओज होते हैं, इनके द्वारा जो भी कार्य दिए जाते हैं वो सब भी कर रहे हैं। अच्छा, ये सबसे महत्वपूर्ण सेगमेंट है, इस तरफ ध्यान दीजिए आप लोग। एग्जाम पैटर्न, ये इस पे आप जो भी वीडियोस देख रहे हैं कॉपी पे नोट कर ले। इस चीज़ को हमेशा दिमाग में रहना चाहिए कि ये एग्ज़ाम होगा कैसे। देखिए ये एग्ज़ाम जैसे आपको बताया था कि टू टीयर है, पहला टीयर ये हो गया, दूसरा टीयर ये हो गया आपका, ठीक है। प्रारंभिक परीक्षा प्रीलिम्स एग्ज़ाम, प्रीलिम्स एग्ज़ाम में क्या है आपका, सिर्फ एक पेपर होगा, जीएस का पेपर होगा। कितना प्रश्न कितने आएंगे, 120, 120 प्रश्नों का जीएस का एक पेपर होगा आपका, 300 अंक का। समय कितना होगा, 2 घंटे। यानी कि आप एक दिन एग्जाम देने जाएंगे, आपका एक मीटिंग में एक पेपर होगा, प्रश्नों की संख्या रहेगी 120, ऑब्जेक्टिव नेचर से रहेगा, बहुविकल्पी तरह का। इसको अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद आपको मुख्य परीक्षा में बैठने का अवसर मिलेगा। मुख्य परीक्षा टोटल जो है सबसे पहले 400 अंकों की है और व्याख्यात्मक है, मतलब मुख्य परीक्षा ऑब्जेक्टिव नहीं है, मुख्य परीक्षा व्याख्यात्मक है, एक्सप्लेनेटरी है नेचर में, आपको लिखना पड़ेगा। अब मुख्य परीक्षा में है क्या ये देख लीजिए। जीएस, ये जीएस है, जीएस 200 नंबर का है, 400 नंबर का टोटल मेंस है, 200 नंबर का जीएस है, 200 नंबर का हिंदी और निबंध है आपका। अब बात करते हैं फर्स्ट पेपर की मेंस के, जीएस होगा। इसमें मेनली अभी तक जो ट्रेंड लास्ट टाइम एग्जाम में रहा कि कुल 40 प्रश्न थे मेंस में, टोटल 40 क्वेश्चन थे उसमें मेंस में, जिसमें से 10 क्वेश्चन थे आपके 125 शब्दों के, 10 थे आपके क्वेश्चन थे 50 के, और 20 आपके क्वेश्चन थे 25 शब्दों के।
तो मेंस में आपके पिछली बार 2019 में टोटल 40 क्वेश्चन आए थे, 10 प्रश्न 125 शब्दों के थे, लिखने थे आपको, 10 प्रश्न 50 शब्दों में लिखने थे और 20 प्रश्न 25 शब्दों में लिखने थे। ये मेंस के जीएस का फर्स्ट पेपर था। उसके बाद ब्रेक होता है, जैसे और एग्जाम्स में होता है, शाम को हिंदी और निबंध का पेपर होता है। हिंदी में देखिए क्या रहेगा कि पूर्णांक 200 अंक है, 100 नंबर का सामान्य हिंदी रहेगा, 100 नंबर का निबंध रहेगा। अभी Syllabus आगे और देखेंगे, फिलहाल ये समझ लीजिए। तो आपको समझ में आ गया कि आपका एग्जाम प्रीलिम्स सिर्फ एक पेपर 120 प्रश्नों का, 200 अंकों का जीएस रहेगी उसमें। मैथ रीजनिंग भी शामिल है उसी में, जीएस में ही, वो अभी आपको बाद में बताएंगे Syllabus जब एलिबरेट करेंगे। मेंस में आपका दो पेपर रहेगा, जीएस, हिंदी और निबंध। ये Syllabus है, शायद आप लोगों को दिखाई ना पड़ रहा हो इसको, इसलिए मैं इसको बोल के बता देता हूं आपको। प्रीलिम्स का Syllabus है ये और मेंस का भी इसमें है। प्रीलिम्स के Syllabus के टॉपिक देख लीजिए, आप लोगों को Syllabus ग्रुप पे उपलब्ध करा दिया जाएगा। जनरल साइंस है, हिस्ट्री ऑफ इंडिया है, इंडियन नेशनल मूवमेंट है, स्वतंत्रता संग्राम। लगभग Syllabus वही है जो लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में रहता है, PCS वगैरह में। दो तीन टॉपिक अलग है, जैसे कि मैथ रीजनिंग होती है, एलिमेंट्री मैथ, ये वहाँ पे सी सेट में रहती है, यहाँ जीएस में शामिल है। और एग्रीकल्चर स्पेसिफाई टॉपिक है, जैसे आरओ में रहता है और BEO में रहता है, PCS में स्पेसिफाई नहीं है कृषि, तो यहाँ पर कृषि भी specify, Indian agriculture, commerce and trade. और टॉपिक है Indian polity, economy and culture, world geography, Indian geography, natural resources of India, general intelligence including logic and reasoning. तो मैथ और रीजनिंग ये दो टॉपिक हैं जो PCS में सी सेट में होते हैं, लेकिन यहाँ जीएस में शामिल हैं आरओ के तरीके। Specific knowledge of reading of education, culture, agriculture, industry, trade, ये उत्तर प्रदेश स्पेशल के बारे में है ये टॉपिक, टॉपिक नंबर 10। और अभी आप जब आगे Trend Analysis देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि उत्तर प्रदेश स्पेशल से पिछले BEO परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे। ये प्रीलिम्स में आपके कुल 11 टॉपिक हैं यहाँ पे आपके। उसके बाद देखिए मेंस एग्जाम। मेंस एग्जाम वही था जो आपको बताया गया था कि दो पेपर होंगे, 400 नंबर के हैं, दो दो सौ के हैं। इसमें ये जीएस के टॉपिक हैं, जो मेंस में आपका जीएस आएगा लिखने के लिए, जो मैंने आपको बताया था कि 40 प्रश्न आएंगे, उसमें उसमें किस किस टॉपिक से आएगा, history of India, Indian national movement and culture, geography of India, Indian polity, Indian agriculture, current, Indian economy, international affair, development of the field and science and technology, recent development in education. ये टॉपिक चूंकि BEO एग्जाम है इसलिए ये टॉपिक को देखिए, recent development in education Indian context, ये टॉपिक जीएस से अलग हटके है, इसलिए ये आपको टॉपिक तैयार करना पड़ेगा अलग से। जो नॉर्मल आप जीएस पढ़ते रहते हैं मेंस से, उससे अतिरिक्त ये टॉपिक। फिर ये ग्यारहवां टॉपिक यूपी स्पेशल है, ये पूरा मेंस है। अब मेंस में जो दूसरा होगा आपका हिंदी का जो पेपर होगा आपका, हिंदी और ऐसे का, तो मैंने आपको बताया था कि 100 नंबर की हिंदी आएगी, 100 नंबर का जीएस होगा, टोटल 200 का सेकंड पेपर रहेगा मेंस का। इसमें अपठित गद्यांश है, लेटर्स है, ट्रांसलेशन है, वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी एवं अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद, ये ग्रामेटिकल चीजें हैं, अनेकार्थी शब्द, विलोम शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियां, उत्तर प्रदेश की मुख्य बोलियां, लगभग सी सेट का टॉपिक है ये। फिर निबंध, निबंध में उन्होंने दो खंडों में इसको कर लिया है विभाजित। पहले खंड में साहित्य, संस्कृति, राष्ट्रीय विकास योजनाएं, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक समस्याएं हैं। दूसरे खंड में साइंस टेक है, एग्रीकल्चर है, प्राकृतिक आपदाएं, उनके निवारण है। तो ये आपका ये पूरा मेंस का Syllabus है। इससे पहले आपने देख लिया कि किस किस तरीके के एग्जाम है, टीयर क्या क्या है इनके। अब ये देखिए, ये आ गया सबसे महत्वपूर्ण भाग आपका, Trend Analysis. किसी भी एग्जाम को अगर आप तैयार करने बैठते हो तो Trend Analysis सबसे महत्वपूर्ण कड़ी होती है, इसलिए कि आपको पता चल जाए कि एग्जाम्स का ट्रेंड क्या जा रहा है, कौन सा चैप्टर को हमें सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देनी है, किसको कंपैरेटिवली कम देनी है। ठीक है, हर एग्जाम के तरीके समसामयिकी कितने प्रश्न, 21 प्रश्न, 120 प्रश्नों में 21 प्रश्न सिर्फ समसामयिकी के। सबसे बड़ा पार्ट समसामयिकी कवर कर रहा है। ये 2019 का Trend Analysis है जो आयोग का लास्ट एग्जाम था। ज्योग्राफी 18 प्रश्न, इतिहास 17 प्रश्न। अगर आप देखेंगे 21, 18, 17 की समसामयिकी, भूगोल और इतिहास, ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण टॉप 3 सब्जेक्ट हैं BEO के। और ये सिर्फ BEO के ही नहीं, ये लोक सेवा आयोग के जितने एग्जाम्स होते हैं, अगर आप एक दो साल बीच में छोड़ दीजिए तो ये सर्वाधिक एरिया ये कवर कर लेते हैं। एक दो साल को छोड़ देते हैं, जैसे 2018 में एनवायरनमेंट के 20-22 प्रश्न पूछ लिए गए थे अचानक से, वो बात अलग है, लेकिन एक एवरेज देखिए कि ये ट्रेंड है समसामयिकी, भूगोल, इतिहास। अब ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। अच्छा ये देखिए, ये टॉपिक आया गणित व तर्क शक्ति, 16 प्रश्न थे। मतलब आज जिनकी मैथ कमजोर है, अगर उन्होंने रीजनिंग भी कमजोर हुई तो ये खेल खराब कर देंगे ये। इसीलिए जो Mantra के स्टूडेंट थे, जो जुड़े हुए थे, उनको अगर जिनकी मैथ कमज़ोर थी उनके लिए मैथ की क्लासेस रखवाई गई थी और रीजनिंग पे स्पेशल मेहनत कराई गई थी, क्योंकि जब इनका रेशियो निकाला था तो 10 के आसपास रीजनिंग के थे, 6-7 मैथ के निकल रहे थे। फिर ये देखिए स्टेट स्पेशल, स्टेट स्पेशल सीधा पांचवें नंबर पे है, 10 प्रश्न है, बहुत बड़ा पार्ट कवर कर रहा है 10 प्रश्न। आप प्रश्नों की संख्या को याद करते समय एक चीज़ जरूर याद रखिएगा कि ये 120 प्रश्नों का क्लासिफिकेशन है। राज्य व्यवस्था 9 प्रश्न थे, विज्ञान 8 प्रश्न थे, कृषि 7 प्रश्न थे। यानी कि ये तीनों कॉन्स्टिट्यूशन, साइंस और एग्रीकल्चर, ये तीनों एवरेज आसपास थे, करीब 9 8 7 प्रश्न, 9 8 7 प्रश्न। इस बार भी ऐसा ही रहने की उम्मीद है। उसके बाद देखिए अर्थशास्त्र भी इसी तरीके का 7 प्रश्न था, पर्यावरण 4 प्रश्न था, सेंसस 3 प्रश्न थे। तो टोटल ये 120 प्रश्न थे। अब आपको इस Trend Analysis से काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि अगर आपको तैयारी इसकी करनी है BEO एग्ज़ाम की, तो किन सब्जेक्ट पे आपको ज़्यादा टाइम देना है, किन सब्जेक्ट्स पे कम टाइम देना है। आप अपनी जो भी स्ट्रेटजी बनाएं तैयारी की, आप इसी Trend Analysis को देख के बनाएं। अब ये सिलेक्शन एक आपको दिख रहा होगा कि ये लास्ट कट ऑफ क्या रही थी। कट ऑफ बोले तो ये प्रीलिम्स की कट ऑफ नहीं है, अंतिम चयन की कट ऑफ, यानी कि मेंस एग्जाम के बाद में कितने नंबरों पे सिलेक्शन हो गया था। अच्छा ये याद रखिएगा, ये 400 पे नंबर है। ये मेंस बताया था ना अभी पीछे कि मेंस 400 नंबर का था। तो जनरल में जो लास्ट स्टूडेंट चयनित हुए थे उनके नंबर थे 208, यानी कि अगर आप जनरल हैं 400 में 208 नंबर लेके आते हैं तो आप BEO बन जाएंगे। कितना हो गया? 51% के आसपास। फिर EWS 198 गई थी, OBC 203 गई थी। अगर आप OBC वर्ग से हैं और 203 नंबर अगर आपके ले आए थे पिछली बार, इस बार क्या रहेगा वो मुख्य परीक्षा का प्रश्न पत्र किस तरीके का आता है उस पर काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा, फिर भी इसी के आसपास ही रहता है, इसलिए ये चीज़ें जानना और देखना बहुत ज़रूरी होती हैं।
फिर S C one eighty seven, S T one fifty seven, उसके बाद तमाम कैटेगरीज हैं, आप अपनी अपनी कैटेगरीज देख सकते हैं। ये लास्ट का टॉप था, मैं दोबारा फिर से बता रहा हूँ कि ये सिलेक्शन जो फाइनल BEO बन गए ये उनके मार्क्स थे, ये आयोग द्वारा दिए गए थे। अब आता है कि ये सब तो हो गया, पोस्ट वगैरह आप सब समझ गए कि हाँ सर ये पोस्ट है। अब आता है कि कुछ लोग सेल्फ तैयारी करना चाहते हैं, वो नहीं चाहते हैं वो किसी कोचिंग पर डिपेंडेंट रहें, वो चाहते हैं वो खुद तैयारी करें। तो उनकी हेल्प के लिए एक Booklist है कि आप ये ये बेसिक बेसिक बुक्स हैं, इनको पढ़ लें, आप आराम से निकल जाएगा। ठीक है, तो बात करते हैं सबसे पहले इतिहास की। इतिहास आपको पता है तीन पार्ट में डिवाइड है। एस के पांडे, एस के पांडे बहुत अच्छी किताब है, एंशिएंट की भी, मिडविल की भी। एंशिएंट में आप सौरभ चौबे को भी देख सकते हैं, थोड़ी बड़ी है, काफ़ी ज़्यादा है, समय लग सकता है ज़्यादा, इसलिए आप इन किताबों पे डिपेंडेंट हो सकते हैं। आधुनिक भारत स्पेक्ट्रम वाली आती है, बी एल बी एल ग्रोवर आती है, काफ़ी फेमस किताबें। हाँ, अगर आपको किताब पढ़ने का समय नहीं है, अभी तक तैयारी स्टार्ट नहीं करी है, पहली बार बैठने जा रहे हैं और दो तीन महीने बाद ही एग्ज़ाम है अप्रैल मई में, तो फिर आप PCS Mantra के नोट्स ले लीजिए, उनको देख जाइए तीन तीनों नोट्स को, वहाँ से भी आपका काम चल जाएगा। ठीक है, और अगर आप जॉब पे नहीं हैं, आपके पास दिन में दस बारह घंटे आप बहुत आराम से खींच सकते हैं, तो बुक भी पढ़िए और नोट्स भी पढ़िए। ठीक है, बुक भी देख लीजिए और नोट्स भी देख लीजिए। अगर बहुत समय कम है, जैसे बहुत से लोग होते हैं जॉब वाले होते हैं कि सर जॉब कर रहे हैं टाइम नहीं है, या घर में इतना समय नहीं निकाल पा रहे हैं, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप नोट्स की तरफ जा सकते हैं जो आपका टाइम बचा देंगे। ज्योग्राफी, ज्योग्राफी बहुत लेंदी चीज़ है, हिस्ट्री के तरीके ही। तो इसमें आप देखिए विश्व भूगोल में परीक्षा वाणी ले लीजिए, महेश बड़वाल ले लीजिए। जैसे जैसे चीज़ें आगे आएंगी वीडियो में आपको बताएंगे कि आप भूगोल में भी कैसे क्लासीफाइड अपनी स्टडी को कर सकते हैं। जैसे लोक सेवा आयोग जब वर्ल्ड ज्योग्राफी में पूछता है तो वो साइट आइडेंटिफिकेशन बहुत पूछता है। साइट आइडेंटिफिकेशन पूछ लेगा, ये नहर कहाँ पे है, पर्वत कहाँ पे है, अब स्थिति जिसको कहते हैं साइट आइडेंटिफिकेशन, मैपिंग, मैपिंग पे विशेष जोर रहता है। एनसीईआरटी सार ले सकते हैं आप, ये ऑब्लिक है, ऑब्लिक का मतलब है या ये पढ़ लीजिए या ये पढ़ लीजिए। एनसीईआरटी कुछ लोग पूछते हैं, यहाँ पे एनसीईआरटी का नाम आया तो बता दूं, बहुत से लोग पूछते हैं कि सर एनसीईआरटी पढ़ना ज़रूरी है कि नहीं। इसके बारे में और कभी विस्तार से बात करेंगे, फिलहाल ये बता सकते हैं अगर आप बिगिनर हैं तो आप पढ़ सकते हैं, नो डाउट बहुत अच्छी किताबें हैं। अगर आप कोई चीज़ एबीसीडी से जानना चाह रहे हैं तो बहुत बढ़िया। अगर आप एक दो साल तैयारी को दे चुके हैं फिर मुझे नहीं लगता बहुत आवश्यकता है, क्योंकि UPPCS अभी तक एनसीईआरटी आधारित नहीं है। हाँ, ज्योग्राफी की एनसीईआरटी हमेशा से फ्रूटफुल रही है, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक आप आराम से एनसीईआरटी ज्योग्राफी की खास तौर से देख सकते हैं।
फिर वही चीज़ आती है, अगर आपके पास टाइम कम है, हमें कम समय में ज़्यादा गेन करना है, तो आप भूगोल PCS Mantra के नोट्स ले लीजिए, मैपिंग वाले भी आते हैं और एक थ्योरी वाले भी, दोनों हैं, दोनों मिला के आप पढ़ सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन बहुत फेमस किताब लक्ष्मीकांत पढ़ सकते हैं अगर समय है तो, नहीं समय है परीक्षा वाणी पढ़ लीजिए, उसमें बॉक्सेस भी दिए हैं, फैक्ट बहुत हैं, काम आएंगे। फिर तीसरी बात, और भी समय कम है और आप चाहते हैं कि कुछ छूटे ना और कम टाइम में कवर हो जाए, तो आप डेफिनेटली PCS Mantra के नोट्स को देख सकते हैं। इकोनॉमिक्स सबसे मतलब इसमें सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है स्टूडेंट को कि सर इकोनॉमिक्स में क्या पढ़े, समझ में नहीं आता है। कुछ कुछ चैप्टर होते हैं, अगर आप कभी भी एनालिसिस करने बैठोगे तो आप देखोगे, जैसे एक चैप्टर इकोनॉमिक्स में मनी एंड बैंकिंग, कभी यूपीएससी के प्रश्न देखिएगा, अगर यूपीएससी में 20 प्रश्न आएंगे तो 15 प्रश्न सिर्फ एक यही चैप्टर कवर कर लेता है, मनी एंड बैंकिंग। उत्तर प्रदेश में भी पूरा तो ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ इस चैप्टर से काफ़ी प्रश्न आते हैं। आगे जब हम आपको सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटजी बताएंगे कि किसी सब्जेक्ट को कैसे तैयार करें, तो वहाँ ये चीज़ आएंगे। फिलहाल आप PCS Mantra के नोट्स देख सकते हो, क्योंकि आपने देखा बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं थे, 7 8 9 प्रश्न थे, इसलिए आप नोट से काम चल जाएगा। उसके बाद साइंस आ जाता है। साइंस में देखिए लूसेंट की आती है सामान्य विज्ञान, वो भी अच्छी किताब है। वाणी की किताबें आती हैं, वो भी बढ़िया है। सामान्य विज्ञान के नोट्स Mantra के देख सकते हैं आप तीनों भाग। फिर आ जाता है पर्यावरण अध्ययन, परीक्षा वाणी भी देख सकते हैं और Mantra भी देख सकते हैं। इसमें Mantra के नोट्स भी आप इसमें देख सकते हैं। यूपी विशेष जीएस देखा आपने, 10 प्रश्न थे, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और अच्छा, उत्तर प्रदेश की एक प्रवृत्ति देखी गई है, अगर आप देखेंगे कि ये PCS एग्जाम में तो स्टेट कम पूछता है, लेकिन बाकी जो एग्जाम लेगा ये, उसमें ये खूब अपना राज्य प्रेम खूब दिखाता है कि ये देखिए हमने इतने प्रश्न पूछे। आरओ में देख लीजिए, BEO में देख लीजिए, 10 प्रश्न थे। परीक्षा वाली ले लीजिए, पतली वाली भी आती है, एक मोटी वाली आती है, और PCS Mantra के नोट्स भी देख सकते हैं, दोनों देख सकते हैं। समय कम है, नोट्स देख लीजिए, आपके पास खूब अच्छा समय है, आप निकाल ले रहे हैं, नो डाउट बुक्स देख लीजिए। सामान्य ज्ञान मिसलेनियस, मिसलेनियस के प्रश्न आ जाते हैं, ज़्यादा नहीं, 2-3 आ जाते हैं। इन तीनों में से आप कुछ भी देख सकते हैं। हालांकि हम लोग नोट्स उपलब्ध देते हैं स्टूडेंट को ग्रुप में कि ये मिसलेनियस है, लेकिन इसके चक्कर में ज़्यादा मत पढ़िएगा, क्योंकि मिसलेनियस का कोई टॉपिक नहीं होता, कोई निर्धारित Syllabus नहीं है, मिसलेनियस अथा सागर है, तो उसके चक्कर में ज़्यादा परेशान नहीं होना है। कृषि ये बहुत महत्वपूर्ण है, आरओ में भी इसके प्रश्न आ रहे हैं, स्पेसिफाई करके दिया है, BEO में दिया है, पिछली बार आपने देखा करीब 7-8 प्रश्न थे। तो आप ये परीक्षा वाणी नो डाउट बहुत अच्छी किताब है, उसको देख सकते हैं। और Mantra के नोट्स इसमें बहुत शानदार बने हैं, सारे प्रश्न लास्ट ईयर मिल गए थे। इसमें एक बिग बिग प्रश्न आया था, उसमें मुझे याद है कृषि में कि न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा इनमें से किसके लिए नहीं की जाती है, वो प्रश्न देखिएगा, वो नोट्स वोट्स से मिल गए थे।
फिर जनगणना एवं नगरीकरण, ये सेंसस का प्रश्न था, तीन प्रश्न थे, ये तो बेसिक हर एग्जाम में आप तैयार करके जाते ही जाते हैं। फिर एक प्रश्न था, फिर एक टॉपिक है समसामयिकी, कितने प्रश्न थे इसमें पिछली बार? 21। ये टॉप पे रहता है हर एग्जाम्स में, आपको पता है, इसके बिना आप कल्पना नहीं कर सकते किसी भी एग्जाम को निकालने की। इसमें देखिए क्या कर रहा है, एक क्रॉनिकल आती है पतली वाली, 25-30 रुपए की आती है क्रॉनिकल, समसामयिकी आती है नाम से, उसको आप पढ़ सकते हैं। घटनासार Allahabad से निकलती है, आपको पता होगा, बहुत फेमस किताब है, उसको पढ़ सकते हैं। तीसरा PCS Mantra के नोट्स आते हैं, आपको पता है फेमस नोट्स है, PCS Mantra की मैगजीन भी आती है। तो आप इन तीनों में से किसी दो स्रोत पर डिपेंडेंट हो सकते हैं। मेरी सलाह अगर आप मानिए कि हर महीने की आप क्रॉनिकल जरूर ले लिया करें, रेगुलर बनाइए उसको। ये हर 2-3 महीने पे जो Mantra के पेड ग्रुप्स वगैरह चलते हैं उनमें समसामयिकी के नोट्स दिए जाते हैं, इसके साथ मिला के आपको तैयार कर लेना है। तीसरा, एग्ज़ाम से पहले जो घटनासार आती है उसको देख लेना है। ये करंट को तैयार करने का सबसे सही तरीका होता है और 3 किताबें उसमें लगेंगी ही लगेंगी, क्योंकि करंट का एरिया बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा विस्तृत हो चुका है, बिना इसके आप कल्पना नहीं कर सकते किसी भी एग्ज़ाम को निकालने की। तरीका मैंने बता दिया है कि क्रॉनिकल हर महीने ले लीजिए, Mantra के नोट्स 2 महीने में ग्रुप में दिए जाते हैं, इनको पढ़ते रहिए। एग्ज़ाम से पहले घटनासार आएगी उसको देख लीजिएगा। जब सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटजी बताएंगे कैसे तैयार करें, तो वहाँ आपको ये भी बताएंगे कि कितने महीनों का करंट इंपॉर्टेंट है, लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश कितने पीछे से पूछ सकता है, कितने पीछे से नहीं पूछ सकता है, वो वहाँ पर डिस्कस करेंगे। अब देखिए, अगर वो ऊपर अभी आपको Booklist वगैरह बताई, अब ये है कि अगर कुछ लोग कि नहीं सर हम कोचिंग करके जुड़ना चाहते हैं, हम सिलेक्शन लेना चाहते हैं, हम BEO एग्ज़ाम को लेके बहुत गंभीर है। गंभीर होना भी चाहिए क्योंकि 2010 के बाद 2019 में वैकेंसीज आई थी, 309 304 समथिंग थी, उसके बाद अब आई हैं और अब ज़्यादा पदों की संख्या नहीं है। BEO के जितने पद स्वीकृत हैं वो पहले उनमें से भरे जा चुके हैं, कुछ खाली हैं वो इस बार भर जाएंगे। तो उम्मीद है कि इसके बाद Vacancy 4-5 साल तक तो नहीं आनी है। तो आपके पास ये बहुत गोल्डन चांस है, अगर आप पढ़ाई के प्रति गंभीर हैं, अभी से आप तैयारी करना चाहते हैं कि नहीं सर एग्ज़ाम के फॉर्म का वेट नहीं करना है, हमें तो आज से तैयारी स्टार्ट करनी है, तो PCS Mantra का BEO का बैच चल रहा है, उसकी कुछ विशेषताएं हैं, जल्दी से बता देते हैं। एक तो आपको Syllabus के अनुसार सभी विषयों के नोट्स मिल जाएंगे, जितने भी नोट्स होंगे टॉपिक के वो सब आपको मिल जाएंगे Syllabus के अकॉर्डिंग।
वीडियो के माध्यम से रणनीति वन कठिन टॉपिक पर सेशन। वीडियो अभी तक कब गए हैं? कम गए हैं। अब लगातार वीडियो बैच में जाएंगे, जा रहे हैं कि जैसे कुछ इसमें वीडियो क्लासेस पूरी नहीं होंगी, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे कि ऐसा नहीं है कि हम इसमें वीडियो शुरू से लेके अंत तक पढ़ाएंगे। इसमें ज्योग्राफी काफ़ी कुछ कवर करेंगे, रणनीति, किस सब्जेक्ट को कैसे तैयार करें, किस चैप्टर में क्या इंपॉर्टेंट है, क्या पढ़ें और क्या छोड़ें। जैसे अगर आपसे कहा जाए कि स्टोन एज है, पाषाण काल और वैदिक काल, इसको बराबर समय देना है तो नहीं देना है। स्टोन एज से मध्य प्रदेश बहुत से प्रश्न पूछता है, वहीं उत्तर प्रदेश कभी कभार पूछता है। तो ये आपको बेसिकली अंतर करना आना चाहिए चैप्टर्स में कि कौन से चैप्टर्स हाईलाइटेड रहते हैं। तो ये वीडियो में रणनीति के माध्यम से बताएंगे हम आपको। ज्योग्राफी काफ़ी कुछ कोशिश करेंगे कि वीडियो के माध्यम से ज्योग्राफी आपकी पूरी कवर हो जाए, स्पेशली मैपिंग। तीसरा है, जब नोट्स मिल जाएंगे, वीडियो मिल जाएंगे, उसके बाद आपको अपनी तैयारी परखनी होगी। उसके लिए दस ऑनलाइन टेस्ट करवाए जाएंगे PCS Mantra की तरफ से। टेस्ट ऑनलाइन दे सकते हैं आप, उसके बाद आपको ग्रुप में पीडीएफ भी दे दी जाएगी सॉल्व सहित। PCS Mantra के टेस्ट सीरीज आपको पता है कि आप सब लोगों ने इतना प्यार दिया है कि बहुत आज की डेट में PCS Mantra की टेस्ट सीरीज आप सबके प्यार से जाना नाम है। फिर है अति महत्वपूर्ण टॉपिक विविध, वो मैंने आपको बताया मिसलेनियस है। अगर आप क्राउन पढ़ने बैठोगे, लूसेंट पढ़ने बैठोगे तो वही एक महीना खा जाएंगे। तो हमारी कोशिश ये रहेगी कि मिसलेनियस के टॉपिक आपको दे दिए जाएं। व्यक्तिगत मार्गदर्शन व समस्या समाधान आप कभी भी ग्रुप में किसी भी एडमिन वगैरह को, फैकल्टीज़ को मैसेज कर सकते हैं। परीक्षा पूर्व क्लियर क्वेश्चन लगातार ग्रुप खुलते रहते हैं, उसमें आपको अगर किसी चीज़ पे कंफ्यूजन है, क्लियर से कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है, तो वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। ये नंबर है, इनसे संपर्क करके आप जानकारी ले सकते हो। एक बैच अभी रनिंग है, कुछ दिनों से चल रहा है, और एक बैच जब फॉर्म आएंगे उसके बाद चलाया जाएगा। ये पिछली बार जो लोग जुड़े थे Mantra से, जब दो हज़ार उन्नीस में आए थे तो कुल चौबीस नहीं बल्कि इसमें चौबीस हैं, दो नाम छूट गए थे, कुल छब्बीस सिलेक्शन हुए थे। और ये सब स्टूडेंट वो थे जिन्होंने लग करके टीम Mantra के साथ तैयारी की थी। बहुत मेहनत इन्होंने भी करी थी, इनके साथ टीम ने भी मेहनत करी थी। नतीजा आज आपके सामने, इनमें से बहुत आप लोग जानते होंगे, डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में तैनात हैं। तो ये इस तरीके का पूरा प्रोग्राम था। बस आप चाहे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, चाहे Mantra से जुड़ रहे हैं या किसी भी संस्थान से जुड़े हैं, बस ये मान के चलिए कि रोजगार के अवसर धीरे धीरे जो आपको मिल रहे हैं उसमें आपको हंड्रेड परसेंट देना है अपना, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट देना है। अब इस तरीके के फॉर्म खास तौर से जो लगभग दो हज़ार दस में आए, फिर सीधे नौ साल बाद आए, अब दो हज़ार नौ सॉरी 2019 में आए 10 के बाद, और अब सीधे आ रहे हैं 2023 में, और आगे कभी आएंगे भी कि नहीं, कितने साल बाद आएंगे, इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। इसलिए ऐसे एग्ज़ाम्स पूरे 100% कैपेसिटी के साथ दिए जाते हैं अन्य एग्ज़ाम की तरह। तो आपको यही सलाह है कि अच्छे से तैयारी कीजिए, फॉर्म आने का वेट मत कीजिए, इसके फॉर्म जल्द ही आएंगे। और आयोग का ये प्रयास रहेगा कि हो सकता है ये एग्ज़ाम सबसे पहले करा दे BEO का, ऐसा अनुमान मेरा व्यक्तिगत है। आप सबको शुभकामनाएं, thank you.